आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड पिज़्ज़ा। और ब्रेड पिज़्ज़ा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बड़े साइज़ का ब्रेड लिया है, ये देखिए। तो जब भी आप ब्रेड पिज़्ज़ा बनाते हैं तो ब्रेड पिज़्ज़ा बनाने के लिए आप बड़े साइज़ का ही ब्रेड लिया करें। तो यहाँ पर हमने तवे को रख दिया है, गैस को मैंने ऑन नहीं किया है। सारी तैयारी करने के बाद हम गैस को ऑन करेंगे। तो एक चम्मच मैंने तेल डाला और अच्छे से मैंने इसे फैला दिया है और उसके ऊपर मैंने ब्रेड रखा है। तब हम इस पर डालेंगे टमाटर सॉस और इसे अच्छे से हम फैला देते हैं। और इस पर हम डालेंगे
लंबे टुकड़ों में कटा हुआ शिमला मिर्च और लंबे टुकड़ों में मैंने यहाँ प्याज को काटा है और इसमें लंबे टुकड़ों में मैंने टमाटर को डाला है। आपको जो भी पसंद हो पिज़्ज़ा में सब्ज़ी वो आप इसमें डाल सकते हैं।
और यहाँ पर हमने पनीर को अच्छे से मसल कर डाला है। और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हम डालेंगे गोलकी का पाउडर। और इस पर हमने डाला है चीज़। और इसे हम ढक देते 2 मिनट के लिए, मीडियम गैस पर इसे पकने देंगे। यहाँ पर हमने गैस को ऑन कर दिया है। तो ये देखिए 2 मिनट हो गया है। तो इसे हम ढक्कन को हटा लेते हैं और पिज़्ज़ा भी हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए, ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए मैंने निकाल लिया और इस पर हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। तो ये ब्रेड पिज़्ज़ा आप घर पर ज़रूर ट्राई करना, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो अब हम ब्रेड से अलग तरीक़ा से एक और नाश्ता बनाने जा रहे हैं।
तो यहाँ पर हमने बेसन लिया है और थोड़ा सा हमने यहाँ पर ये लाल मिर्च का पाउडर डाला है और स्वाद अनुसार मैंने यहाँ पर नमक डाला है। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसे मिलाएंगे। एक बार में हम पानी नहीं डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डालकर इसे हम पतला घोल तैयार करेंगे। तो ये देखिए घोल हमारा रेडी हो गया है। तो इसे हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर हमने लिया है ब्रेड और तवा गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है और इस पर हमने एक चम्मच तेल डाला और अच्छे से हम इसे फैला देते हैं। बिल्कुल मीडियम गैस पर ही हमें इसे पकाना है। तो देखिए हमने ब्रेड को ये बेसन में डाल दिया है और इस तरह उलट पलट कर हम दोनों तरफ अच्छे से ब्रेड के में लगा लेते हैं और इसे हम तेल में डाल देते हैं। और इसी तरह से हम दूसरा भी कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमने बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डाला है। तो आपको अगर जो पसंद हो सब्जी आप इसमें भी बारीक करके डाल सकते हैं और उसे हाथ से थोड़ा सा दाब देंगे ताकि ये निकले ना। तो ऊपर से ये हो गया है तो हम इसे दूसरी तरफ पलट लेते हैं। ये देखिए, और इसी तरह से हम उलट पलट कर इसे हम पका लेंगे। ये देखिए दोनों तरफ अच्छे से ये पक गया है। तो इस पर हम डाल रहे हैं चीज़। अगर आपके पास चीज़ ना हो तो आप ऐसे भी ये खा सकते हैं, लेकिन चीज़ से ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो दोनों में मैंने चीज़ डाल दिया है। अब ब्रेड को हम इसके ऊपर से डाल देते हैं। अब ये हो गया है तो इसे हम निकाल लेते हैं। ये देखिए।
तब हम इसे चाकू से छोटे छोटे पीसेस में काट लेते हैं। देखिए, और इसे आप मनपसंद अपने चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है और बहुत ही कम समय में ये दोनों नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। का घर पर मेहमान आए या तो बच्चों का पार्टी हो तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पर हमने टमाटर सॉस के साथ सर्व किया है। आप अपने मनपसंद चटनी के साथ खाएं और मुझे ज़रूर बताएं। Thank you.